Good morning to all of you. Today we will discuss about pronoun. What is pronoun? Their kinds. We will discuss about pronoun. तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं Pronoun क्या होता है। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, मैंने व्हाइट बोर्ड पर ऑलरेडी लिख दिया है व्हाट इज Pronoun. ये प्रश्न उठता है सर्वनाम क्या है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है a pronoun is a word, a pronoun is a word used in place of a noun. यानी नाउन के प्लेस पर Pronoun का प्रयोग किया जाता है। यानी कि सर्वनाम वह शब्द है जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया जाता है, अर्थात संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को ही हम क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। लुक लाइक दैट, एग्जाम्पल के रूप में आप देख लेंगे, जैसे I, you, he, she, it is, मतलब इटसेट्रा, ये जो दिया गया है, जैसे आई, यू, ही, सी, चार मैंने लिया हुआ है, ये क्या है, Pronoun है। आई किसी व्यक्ति के नाम के बाद ही इसका प्रयोग किया गया है, इसको भी किया गया है, इसको भी, इसको भी, ये किसी महिला का नाम रहा होगा, उसके स्थान पर हमने Pronoun का प्रयोग कर दिया है। अच्छा, Pronoun का प्रयोग क्यों करते हैं इसको आप समझ लेंगे। Pronoun का प्रयोग इसलिए करते हैं ताकि हमको नाउन को बार-बार रिपीट ना करना पड़े, एक ही नाम को। जैसे मैं आपको बोल के बताता हूँ, जैसे मैंने कहा राम घर जाता है, राम पानी पीता है, राम खाना खाता है, राम अपने विद्यालय नहीं जाता है, तो गड़बड़ लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा आपको सुनने में। तो मुझे क्या कहना है, राम सुबह उठता है, वह विद्यालय जाता है, विद्यालय से वह वापस आता है, मतलब कि उसके स्थान पर हम Pronoun का प्रयोग कर देते हैं ताकि हमको Pronoun के यूज़ के लिए नाउन को बार-बार रिपीट ना करना पड़े, इसलिए हम Pronoun का उपयोग करते हैं। तो चलिए देखते हैं Pronoun कितने प्रकार के होते हैं, pronouns के टाइप्स को समझते हैं, उनके काइंड्स को समझते हैं। देखते हैं काइंड्स ऑफ Pronoun. Pronoun कितने प्रकार के होते हैं इसको समझते हैं। बहुत सारे लोग Pronoun को नौ तरीके से पढ़ाते हैं, कुछ लोग आठ बताते हैं, कहीं कहीं किताबों में आप देखेंगे तो Pronoun सिर्फ पांच प्रकार के दिए होते हैं, बहुत सारे pronouns को ख़त्म कर देते हैं ये लोग। तो चलिए हम लोग समझते हैं Pronoun कितने प्रकार के होते हैं। यहाँ पर हमने Pronoun को there are eight kinds of pronoun, pronouns को हमने आठ टाइप्स में डिवाइड करके रखा है, आठ काइंड्स बनाए हैं इसके हमने। और जो अंतिम एक एक्स्ट्रा पढ़ाया जाता है वो होता है इम्फेटिक Pronoun. यहाँ देख लेंगे इम्फेटिक pronouns को अभी हम डिफाइन कर, कर देंगे आपको, लेकिन फिलहाल हम आपको आठ पढ़ा रहे हैं यहाँ पर। ये आठ एग्जाम में पूछे जाते हैं और समस्या यहीं पर होती है, इम्फेटिक में समस्या आती है, ठीक है। इसको हम आपको क्लियर कर देंगे कि इम्फेटिक क्या होता है। तो ये आठ पहले आप समझ लेंगे कौन-कौन से होते हैं, आठों को जानेंगे। पहला है personal pronoun. Personal pronoun में आपका जो है क्या आता है इसको अभी समझेंगे आगे। दूसरा है reflexive pronoun, ठीक है। पर्सनल में जैसे आपका कहीं कहीं आप कंफ्यूज हो जाते हैं, फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है, थर्ड पर्सन है, तो ये अभी हम तीनों इसमें क्लियर करवा देंगे आगे वीडियो में।
पहला है personal pronoun, दूसरा है reflexive pronouns, तीसरा है डिमॉन्स्ट्रेटिव pronouns, चौथा है डिस्ट्रीब्यूटिव pronouns, उसके बाद आता है आपका number reciprocal pronouns, indefinite pronouns, interrogative pronouns, relative pronouns और एक एक्स्ट्रा हम आपको पढ़ाएंगे वह है एम्फेटिक pronouns. ठीक है, तो चलिए सबसे पहले समझते हैं personal pronoun क्या होता है। तो देखते हैं personal pronoun को। ठीक है, तो चलिए समझते हैं personal pronouns को। Personal pronouns क्या होता है? उन व्यक्तियों, personal pronouns उन व्यक्तियों को इंगित करता है जो बात कर रहे होते हैं, चाहे वह श्रोता हो, चाहे वह वक्ता हो, चाहे फर्स्ट पर्सन हो, चाहे सेकंड पर्सन हो, चाहे थर्ड पर्सन हो। क्या करता है? उन व्यक्तियों को इंगित करता है जो क्या कर रहे होते हैं, बात कर रहे होते हैं। इसमें फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन होते हैं। देखेंगे first person, second person and third person, तीनों को पहले समझते हैं क्या है। फर्स्ट पर्सन क्या करता है इसको समझेंगे आप। फर्स्ट पर्सन में it denotes the person who is speaking. क्या डिनोट कर रहा है इसको ध्यान रखेंगे, ये किसको दिखा रहा है, किसको इंगित कर रहा है? स्पीकिंग, यानी उस व्यक्ति को जो स्पीकर है, यानी वक्ता को दर्शाता है, जो व्यक्ति बोल रहा है उसको दर्शाता है। इसमें कौन कौन से आते हैं? आई और वी आते हैं, ये आप जानते रहेंगे। फिर से क्लियर करवा देता हूं, it denotes the person who is speaking, यह उस व्यक्ति को इंगित करता है, उस व्यक्ति को डिनोट करता है जो स्पीकिंग बोल रहा है। ठीक है, यानी वक्ता को दर्शाता है। स्क्रीनशॉट लेना चाहें आप लोग ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट आसानी से नोट्स बना लेंगे। दूसरा है सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन में क्या आता है, ये देखिए यू एंड दाउ देख रहे हैं, ये चीजें ये दोनों आते हैं, ध्यान रखेंगे ये चीजों का लोप होता चला जा रहा है, इसको धीरे धीरे समाप्त कर रहे हैं लोग, लेकिन आप जानते रहेंगे क्योंकि बहुत जगहों पर कविताओं में ज्यादातर देखेंगे आप पोएम्स में, तो पोएम में दाऊ का प्रयोग किया जाता है, यू का नहीं होता है। ठीक है, दी का प्रयोग कर देते हैं, इसका भी मतलब तुम होता है, आप होता है, इसको जानते रहेंगे। तो सेकंड पर्सन समझते हैं। सेकंड पर्सन क्या होता है? इट डिनोट्स, ये किसको डिनोट करता है? The person who is listening. Listening means श्रोता, जो सुन रहा है, और इज स्पोकन टू, या जिससे बात कही जा रही है। ठीक है, तो श्रोता या जिससे बात की जा रही है वह व्यक्ति सेकंड पर्सन होता है। इसमें कौन कौन आ रहा है देख रहे हैं ना आपका यू, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं तो आप सेकंड पर्सन हैं। फर्स्ट पर्सन कौन है? मैं हूं। और सेकंड पर्सन कौन हुए? आप हो गए। और थर्ड पर्सन जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे होंगे, जैसे थर्ड पर्सन क्या करता है? ही, शी, इट, दे, चार आते हैं इसमें। इसमें होता है it denotes the person talked about, जिसके बारे में बात की जा रही है, that is called third person. इसको सरलता ढंग से समझेंगे आप, कैसे समझेंगे? मैं बात कर रहा हूं, आपसे, यानी आप सेकंड पर्सन, पहला व्यक्ति मैं हुआ, सेकंड पर्सन कौन हुआ, आप हो गए। और हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में, किसी महेश सुरेश के बारे में, यानी उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो ही, शी, इट, दे जिसके बारे में बात कर रहे होंगे वो थर्ड पर्सन हो गया। सेकंड आप हैं, आप श्रोता हैं, बोलने वाला वक्ता मैं हूं, तो यानी मैं फर्स्ट पर्सन हुआ। क्लियर हो गया है। इसमें एक प्रॉब्लम आती है कभी-कभी, जब तीनों पर्सन साथ में आ जाते हैं तब हम आप समझ नहीं पाते हैं। जैसे मैं, तुम और राकेश, या राकेश, मैं, तुम और वह कहाँ जाते हैं, विद्यालय जाते हैं। ऐसे सेंटेंसेस आ जाते हैं तो हम आप हो जाते हैं कंफ्यूज्ड कि पहले फर्स्ट पर्सन को लिखें कि पहले सेकंड पर्सन को लिखें कि पहले थर्ड पर्सन को लिखें। तो उसके लिए मैंने ऑर्डर क्रम बता दिया आपको। ऑर्डर ऑफ pronouns, pronouns के ऑर्डर क्या होते हैं, हिंदी में जैसे दिया है वन टू थ्री वैसे ही रहने देंगे, इंग्लिश में टू थ्री वन बनाएंगे। सबसे पहले सेकंड पर्सन को याद कर लो, ट्रिक है ये दो सौ इकतीस, टू थ्री वन, ठीक है। पहले सेकंड पर्सन लिखना है, फिर थर्ड पर्सन लिखना है और उसके बाद फर्स्ट पर्सन का प्रयोग करना है। एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, फिर से यहां से देख लेंगे, थोड़ा सा समझ लो फिर एग्जाम्पल बताते हैं। जैसे सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन, फिर आपका फर्स्ट पर्सन। इसका एग्जाम्पल पहले समझेंगे। मान लो इसमें देखिए first person, second person, third person, you, he and I have to help her, तीनों आए हैं, आई, ही और यू। तो क्या करना है, सबसे पहले सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट पर्सन, यानी दो सौ इकतीस का प्रयोग करेंगे। लेकिन <coughs> कब इसका प्रयोग नहीं करना यह भी जानते रहेंगे। यदि गलती मानने या दोष बतलाने के लिए वाक्य में ये तीनों साथ में आए हैं तो आपको सीधा सीधा जैसे आए हैं वैसे ही नोट कर देना है, ठीक है। चलिए दूसरे pronouns की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए देखते हैं, दूसरा है हमारा reflexive pronouns. Reflexive pronouns क्या है, कर्ता पर कार्य होने को इंगित करता है। किस पर इंगित करता है, कार्य का होना सब्जेक्ट पर डिपेंड करता है, उसी को हम क्या कहते हैं, reflexive pronouns कहते हैं। एक्चुअली वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर हम इसका डेफिनेशन देने लगेंगे, तो बहुत ज़्यादा डेफिनेशन पर हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, हम सिर्फ इतना ध्यान दे रहे हैं कि वो क्या होता है, कैसे होता है, आपको समझ में आ जाए। जैसे क्या करना है अभी आप देखेंगे, मैंने यहाँ पर नोट आउट कर दिया है, myself, my, our, your, him, her, it, them, इन सब में सेल्फ या सेल्फ्स लगाने से बहुवचन की क्रिया लगा दे, बहुवचन बनाने के लिए सेल्फ्स का प्रयोग कर देते हैं और नॉर्मल करने के लिए सेल्फ का प्रयोग कर देते हैं। ये सब लगा करके क्या किया जाता है, reflexive pronoun को बनाया जाता है। समझेंगे जैसे अब देखिए यहाँ है माई, माई में सेल्फ लगा हुआ है तो क्या हो गया, माई सेल्फ। यहाँ आवर, ठीक है, इसमें बहुवचन का बहुवचन है तो बहुवचन लगाए हैं, हो गया our selves, your selves, him selves, her self, it self, देमसेल्व्स। ये चीजें ध्यान रखेंगे, जो बहुवचन की है उसमें सेल्फ्स लगा दिए गए हैं, बाकी सेल्फ लगाया गया है, तो आप ऑटोमेटिक समझ सकते हैं कि my, our, your, his, him और हर, इट, इन सब में क्या लगा करके सेल्फ या सेल्फ लगा करके हम क्या बना लेते हैं, reflexive pronoun बना लेते हैं। और ये कहाँ प्रयोग होते हैं ज्यादातर ध्यान रखेंगे, हमने इसको आपको बता दिया है वर्ड लिख करके। अब्सेंट, प्रेजेंट, अवेल यानी available, enjoy, introduce, busy, content, content, pride, hurt, cheat, absent, अच्छा दो बार हो गया है अब्सेंट, सेटिस्फाई, ले, इन सब के बाद, इन इत्यादि वर्ब्स के बाद, ये वर्ब्स जब आती हैं उसके बाद ही reflexive pronoun का प्रयोग किया जाता है, ये ध्यान रखेंगे। अब ये सारी चीजें मिलेंगी इसके बाद। अभी हम आपको इम्फेटिक भी बता देते हैं, इम्फेटिक क्या होता है इसी में आपको थोड़ा सा नीचे लिख करके बता देते हैं। जैसे कि एग्जांपल मैंने लिया हो देख लेंगे, the teacher absent from the class yesterday, माने कल अध्यापक क्या थे क्लास से, एब्सेंट थे। ये हिंदी वाक्य भी गलत है। कल अध्यापक भी स्वयं, अध्यापक स्वयं कल क्या थे, एब्सेंट थे, यानी बच्चा भी एब्सेंट था, अध्यापक भी एब्सेंट थे, ठीक है, ये चीजें ध्यान रखेंगे। तो क्या होना चाहिए सही, ये सेंटेंस जो हमने लिखा है the teacher absented from the class yesterday, इसको रॉन्ग माना जाएगा। राइट क्या होगा, the teacher absented himself from the class yesterday. स्वयं भी ध्यान रखेंगे, वे अकेले मतलब स्वयं भी क्या थे, एब्सेंट थे, इस चीज को ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा यहीं नीचे हम आपको इम्फेटिक लिख करके बता देते हैं कि क्या करना है आपको। इम्फेटिक को समझेंगे क्या होता है, इम्फेटिक pronouns क्या होते हैं। जब सब्जेक्ट, यहाँ समझेंगे थोड़ा सा रिफ्लेक्सिव और इम्फेटिक के भाव क्या होते, इनके जो वर्ब्स होते हैं ना एक ही टाइप के होते हैं, इनको एक ही श्रेणी में रखा जाता है। रिफ्लेक्सिव तथा इम्फेटिक pronoun के फॉर्म जो होते हैं वो एक ही टाइप के होते हैं, बस इसमें अंतर क्या होता है समझेंगे। कर्ता पर कार्य होने को सिर्फ नॉर्मल तरीके से इंडिकेट कर देता है, लेकिन इसमें इम्फेटिक pronoun में क्या होता है, सब्जेक्ट पर क्या होता है, सब्जेक्ट किसी वर्ब के एक्शन पर प्रेशर देता है, बीइंग पर, एक्शन या बीइंग पर क्या कर देता है, प्रेशर देने का कार्य करता है, बल देने का कार्य करता है। तब क्या हो जाता है, उसका भाव प्रकट करने के लिए हम इम्फेटिक pronoun का प्रयोग करते हैं। लुक लाइक दैट, एग्जांपल यहाँ मैंने दिया है, I solve this problem myself. यहाँ देख रहे हैं ना, आई सॉल्व दिस प्रॉब्लम, मैंने यह जो है प्रॉब्लम क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया है, माई सेल्फ, खुद से ही, मैंने अपने खुद से ही, किसी की हेल्प को नहीं लिया है, जबरदस्ती इसमें यानी कि बल दिया जा रहा है। किस पर बल दिया जा रहा है, आई पर। चलिए अगला देखते हैं।
चलिए अगला देखते हैं pronouns क्या है। डिमॉन्स्ट्रेटिव pronouns. डिमॉन्स्ट्रेटिव pronouns का मतलब क्या होता है? ये डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun क्या करता है? ऑब्जेक्ट की तरफ क्या करता है? पॉइंट आउट करता है। Used to point out the object. Object को पॉइंट आउट करने का काम करता है, ऑब्जेक्ट को इंगित करने का काम करता है। इसको ध्यान रखेंगे, किसको प्रेफर कर रहा है? ये ऑब्जेक्ट को। इसमें कौन कौन से वर्ड आते हैं समझ लेंगे। This, these, that, those, so, such, yonder, one, former, later, the same. ये सारे वर्ड क्या कहलाते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun है। डिमॉन्स्ट्रेटिव का मतलब समझ रहे हैं ना, ऑब्जेक्ट की ओर इंगित करने वाला। डिमॉन्स्ट्रेटिव ना, जैसे this, that, this is a girl, that was a boy. बात समझ में आ रहा है ना? इंगित करने का डिमॉन्स्ट्रेटिव, डिमॉन्स्ट्रेशन मतलब इंगित करना, समझ रहे हैं ना? ये चीजें कर रहा हो किसकी तरफ? ऑब्जेक्ट की तरफ कर रहा हो। जैसे समझेंगे, those sweets are more delicious. क्या कर रहा है ये? दोज मिला कि नहीं मिला आपको? देख सकते हैं दोज कहाँ है, यहाँ है। ये दैट का बहुवचन फॉर्म है, ठीक है। This, that, these, those, so, such, ये चीजें क्या कर रही हैं? ये डिमॉन्स्ट्रेटिव का काम कर रही हैं। जैसे these girls are very intelligent, ये लड़कियां, ये, वो, वह, यह, ये चीजें क्या आ रही हैं आपकी? डिमॉन्स्ट्रेशन का काम कर रही हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो समझ में आ रही होगी। अगर वीडियो समझ में आ रही है तो आप इसको लाइक कर दीजिए, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप सबका लाइक और कमेंट ही हमें बताता है कि आपको वीडियो किस प्रकार की लग रही है, कैसी लग रही है। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी हमें बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है, तब हमारा भी हौसला बढ़ता है और हम और अच्छे वीडियो आप तक प्रेषित करने का कार्य करते हैं, ठीक है। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं ताकि हमें भी पता चलता रहे और ऑटोमेटिक हमारा चैनल ग्रो होता रहेगा यदि आप सभी का प्यार बना रहेगा। तो चलिए अगला देखते हैं क्या है। अगला हमारा है डिमॉन्स्ट्रेटिव डिस्ट्रीब्यूटिव pronouns, ठीक है। डिमॉन्स्ट्रेटिव हो गया। डिस्ट्रीब्यूटिव pronouns, डिस्ट्रीब्यूटिव pronouns का मतलब क्या होता है? देखिए डिस्ट्रीब्यूट करना, जैसा कि आप लोग जानते हैं क्या कर रहा है ये, डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, बंटवारा, समझना, बांट देना, लो भैया इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो पाँच छह लोगों में, दस लोगों में, इसको दे दो, उसको दे दो। बात समझ में आ रही ना? जब भी किसी चीज़ को आप पढ़ो इंग्लिश को, उसको ना अपने ऊपर लो, आप घटाओ जोड़ो जो भी करना है आप करो, अपने ऊपर से आप लोकल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करोगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। इसमें से क्या है, कुछ में से एक को इंगित करना है, क्या बंटवारा करना है, क्या आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। बहुत सारे लोग हैं, जैसे रोहन, सोहन, गीता, मोहन, बहुत सारे लोग हैं, तो उसमें से ईच, आइदर, नाइदर वर्ड लगाना है, किसी एक की तरफ इंडिकेट करना है, कुछ में से एक को, किसी भी बहुत सारे व्यक्तियों में से एक व्यक्ति को, बहुत सारी वस्तुओं में से एक वस्तु को इंगित करना। Look like that, each, either और नाइदर। इसमें तीन वर्ड आ रहे हैं, ईच, आइदर और नाइदर। जैसे ईच ऑफ दीज चिल्ड्रेंस माने दीज चिल्ड्रेंस, इन बच्चों में से ईच माने हर, प्रत्येक, गेट्स अ प्राइज, एक माने उसको पुरस्कार मिलेगा, प्राप्त करता है। क्या प्राप्त करता है वह? गेट्स अ प्राइज, पुरस्कार प्राप्त करता है। आगे एक और उदाहरण जैसे हम आपको बता देते हैं, ऐसे ही नॉर्मली आप समझ लेंगे। जैसे हो गया मान लीजिए either you or Sita, either you or Sita can go there, या तो तुम वहां जाओगे, जा सकते हो, या सीता जा सकती है। तो ये चीजें जब आपका डिस्ट्रीब्यूट कर दे, ईच लगा हो, आइदर लगा हो, नाइदर लगा हो, तो आपको आसानी से समझ लेना है कि यह डिस्ट्रीब्यूटिव pronouns है। आगे देखते हैं रेसिप्रोकल pronouns. ये क्या करते हैं? परस्पर क्रियाकलाप दर्शाते हैं। इनकी संख्या दो दिखाई जाती है, ईच अदर और one and other, each other and one and other, ये दोनों याद कर लेंगे। ईच अदर, ईच में ही क्या लगा है? अदर लगा हुआ है, ध्यान रखेंगे। Each other, one and other, ठीक है, वन एंड अदर, वन आ जाएगा तो चला जाएगा डिमॉन्स्ट्रेटिव pronouns में, वन एंड अदर लगा हुआ है तो आपका रेसिप्रोकल हो जाएगा। इस सबको ध्यान रखेंगे। वन अकेले आया तो चला गया आपका डिमॉन्स्ट्रेटिव pronoun में, और वन एंड अदर आया तब आपका आ गया रेसिप्रोकल pronoun में, क्योंकि ये आपस में ही क्रियाकलाप दर्शाते हैं। लुक लाइक दैट। ये देखिए आप कैसे क्या करना है एग्जाम्पल में, नीलू एंड गीता, नीलू और गीता दो लोग हैं, हेल्प्ड ईच अदर, एक दूसरे की क्या किया उन्होंने? मदद की। नीलू और गीता ने एक दूसरे की मदद की, उसने उसकी कर दी, उसने उसकी कर दी। बात समझ में आ रही है ना? तो परस्पर क्रिया दर्शा रहा है। हरी है, मोहन है, राहुल है, तीन लोग हैं। Hari, Mohan and Rahul helped one another. Hari, Mohan और राहुल ने एक दूसरे की मदद की, उसने उसकी की, इसने इसकी कर दी, इसने उसकी कर दी। बात समझ में आ रही है ना? तो ये हम आशा करते हैं कि ये तीनों समझ में आ गया होगा। पांचवा, अब चलिए हम बढ़ते हैं अपने छठवें की तरफ, indefinite pronouns की तरफ। indefinite pronouns, ठीक है, indefinite pronouns, इंडिफिनिट अनिश्चित, नाम से ही पता चल रहा है अनिश्चित सर्वनाम, माने ये किसी को भी इंडिकेट नहीं करेंगे, इंगित नहीं करेंगे, रेफर नहीं करेंगे, ये सिर्फ सामान्यतः दिख जाते हैं, दर्शाए जाते हैं, ये किसी को रेफर नहीं करेंगे, ठीक है, किसी को भी क्या करेंगे, इंगित नहीं करेंगे। इसमें कौन कौन से वर्ड आते हैं? Someone, one, anyone, no one, none, any, anybody, everybody, nobody, same, somebody, same thing, anything, everything, nothing, all, many, few, other, others, E T C, बहुत सारे ई टी सी मतलब इत्यादि, एटसेट्रा।
ठीक है, आदि बहुत सारे ऐसे हो सकते हैं। एग्जाम्पल के रूप में देख लेंगे, someone is waiting for you at the door. दरवाजे पर क्या कर रहा है, someone is waiting for you, आपका कोई इंतजार कर रहा है। क्या क्या है, समवन यहाँ पर आया है, समवन इज, कोई तो है, ठीक है, ये सामान्य रूप से नॉर्मली आपको बता दे रहा है। नोबडी विल कम, कोई नहीं आएगा, बात समझा। Nobody, somebody, nothing, all, many, few, anything, everything, ऐसे वर्ड आते हैं तो आपको समझ जाना है कि indefinite pronouns हैं। अगला हमारा इंट्रागेटिव pronouns, नाम से ही पता चल रहा है इंट्रागेटिव pronouns का मतलब प्रश्न सूचक सर्वनाम। जो भी शब्द प्रश्न पूछने के लिए प्रयोग होते हैं सब क्या कहलाते हैं, pronouns के रूप में इंट्रागेटिव कहलाएंगे। नाम से ही आपको पता चलना चाहिए जो प्रश्न पूछने के लिए। इसको मैं समझा दूं आपको फिर से एक बार सरल तरीके से। कुछ हमारी वीडियो को छोटे बच्चे भी देखते हैं जो नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं और केंद्रीय विद्यालय संगठन की तैयारी कर रहे हैं, मिलिट्री स्कूल की तैयारी कर रहे हैं या फिर एकेडमिक एजुकेशन ग्रहण कर रहे हैं, वे बच्चे भी हमारी वीडियो को देखते हैं। यूपीटेट, सीटेट ये सब तो वीडियो चलता ही है अपना, और भी परीक्षाओं के लिए चलता रहता है, लेकिन ज़्यादातर छोटे बच्चे भी हमारी वीडियो को देख रहे हैं, तो इसलिए हम उनके ज्ञान के लिए आपको बता दें बेटा, जो आप टेंस यूज करते हो, जब आप टेंस में इंट्रागेटिव सेंटेंस यूज करते हो, याद आया, वही चीज़ें आपका अगर Pronoun पूछता है तो इंट्रागेटिव Pronoun हो जाएगा। अभी आगे और भी इसी में, ठीक है, नाउन Pronoun में ही आपको इंट्रागेटिव और भी मिलेंगे। तो क्या करना है, जो पूछेगा Pronoun पूछेगा तो Pronoun हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका कुछ और पूछता है, सेंटेंस पूछता है, तो क्या हो जाएगा, इंट्रागेटिव सेंटेंस हो जाएगा। ये बेटा आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए हम इसको समझ लेते हैं। इंट्रोगेटिव pronouns क्या होते हैं, प्रश्न पूछने हेतु इनका प्रयोग करते हैं। ये सिर्फ आस्किंग ऑफ क्वेश्चन, इसके क्वेश्चन को आस्क करने के लिए क्या करते हैं, इसका प्रयोग करते हैं। इसमें होते हैं हु, व्हाट, विच, है ना, ये सारी चीज़ें ई टी सी बहुत सारे आते हैं। एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं, हु इज ही, वह कौन है, वह कौन है, प्रश्न पूछने के लिए प्रयोग हुआ, और किसके साथ प्रयोग हुआ, Pronoun ही के साथ प्रयोग हुआ। What is your name, pronoun your है, आपका नाम क्या है, इसको पूछने के लिए। और इनको पहचानने का सरल तरीका, इनके अंत में क्वेश्चन मार्क लगा होता है, ठीक है। Which book do you want, you दिखा कौन सी पुस्तक, डू यू वांट आप चाहते हो, कौन सी पुस्तक आपको चाहिए भाई बताना है, तो विच आ गया, प्रश्न पूछने के लिए इस Pronoun का प्रयोग कर दिया गया, तो इंट्रागेटिव Pronoun हो गया। अब चलिए समझ लेते हैं हम अंतिम वाले को, relative pronoun को, कि relative pronoun क्या होता है। बहुत आसानी ढंग से उसको भी समझ लेंगे। चलिए देखते हैं relative pronoun. अब चलिए आज के pronouns में अंतिम Pronoun relative pronouns को समझते हैं क्या होता है। रिलेटिव समझ सकते हैं, संबंध बताने वाला, संबंध दर्शाने वाला, यानी relative pronouns उन्हें कहते हैं जो किसी pronouns के लिए प्रयुक्त होते हैं जो उनके पूर्व आते हैं। relative pronouns वे हैं जो किसी Pronoun के लिए तो बनते हैं और इनके पूर्व आते हैं। जो किसी pronouns के लिए प्रयुक्त होते हैं उनके पूर्व आ जाते हैं, उनके पहले आते हैं, ठीक है। जैसे वह नाउन, और एक चीज और ध्यान लेंगे, वह नाउन जिसे relative pronoun इंगित करता है उसे हम इंसिडेंट कहते हैं। क्या कहलाता है वो? इंसिडेंट कहलाता है। कौन इंसिडेंट कहलाता है? ये, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जैसे एग्जांपल हमने लिया है, दिस इज द लेडी, माने यह वही महिला है हु इनकरेज मी, जिसने क्या किया था, इनकरेज किया था मुझे, ठीक है। तो ये हु क्या है, ये Pronoun यहाँ पर उसके पहले आया हुआ है relative pronoun लेडी लगा करके, ठीक है। तो ये हु, विच, ये जब बीच में आ गया, ये देखिए relative pronoun, ये लेडी से रिलेशन दर्शाने के लिए क्या किया गया है, ये लेडी से रिलेशन दर्शाने के लिए यहाँ पर। अब आपको मैं एक चीज और बता दूं, इंट्रागेटिव जो सेंटेंस में होते हैं उनमें कुछ इंट्रागेटिव वर्ड आते हैं, आपको ध्यान है वर्ड में, जैसे हु, विच, ये चीजें क्या कहलाती हैं, ये जब Pronoun में स्टार्टिंग में रहती हैं, ध्यान रखेंगे, फिर से क्लियर कर लेंगे इंट्रागेटिव कब होगा। इंट्रागेटिव यहां भी मिलेगा और वहां भी मिलेगा, बात समझ में आ रही है ना। तो ये कब आपका रिलेटिव होगा और कब इंट्रागेटिव होगा, इसका अर्थ निकलेगा जो, यहां पर क्या अर्थ निकलेगा, जो। कब ये आपका इंट्रागेटिव Pronoun होगा और कब relative pronoun होगा, फिर से समझ लो बेटा, क्लियर कर लो, छोटे बच्चे जो भी बैठे हैं चैनल पर, जो भी वीडियो देख रहे हैं वो समझ लें। ये जब स्टार्टिंग में आकर प्रश्न पूछने का काम करेगा तो आपका प्रश्न सूचक में चला जाएगा, यानी कि इंट्रोगेटिव Pronoun में जाएगा। लेकिन जब यही चीजें बीच में आ जाएंगी, इंट्रोगेटिव वर्ड्स कहां आ जाएंगे, बीच में आ जाएंगे, तो ये क्या हो जाएंगे, relative pronoun. ये सिर्फ नाउन को, ये जो नाउन आया हुआ है दी बुक, दी लेडी, इसको क्या कर रहे हैं, यानी इंसिडेंट को क्या कर रहे हैं, सिर्फ इनको जोड़ने का काम कर रहे हैं। इस तरीके के सेंटेंस आते बनते हैं जो बीच में आते हैं वर्ड, उनको हम का क्या कहते हैं, relative pronoun के रूप में रखते हैं। और इन स्टार्टिंग में आकर के प्रश्न पूछने का काम कर देंगे तो इंट्रोगेटिव pronouns हो जाएगा। तो बेटा क्लियर हो रहा है छोटे बच्चे, तो कमेंट में हमें कमेंट करके बताओगे क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। कहीं कोई समस्या है तुरंत कमेंट करोगे तो नीचे प्रीमियर वीडियो है, वहां पर आपको बताया जाएगा कि इसका क्या होगा, या फिर आप स्क्रीन पर दिखाए जा रहे नंबर को, या कमेंट जाइए आप जो है हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में, वहां भी आपको मिल जाएगा, वहां पर लिंक आपको दिया गया है। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो समझ में आ रही होगी, वहां भी मेरा नंबर है, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए हमने pronouns को समाप्त कर दिया है। अब हमारा क्या क्या समझो, समझ लो आप लोग कि क्या क्या समाप्त हो गया पार्ट्स of speech में बेटा।
हमारा नाउन हो गया, Pronoun हो गया। और अगर कोई बच्चे नए आए हैं जो चैनल पर अभी नए हैं, वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देखें, वहाँ नाउन और Pronoun और parts of speech के आठों भेदों को भी लिंक्स दिए गए हैं। तीनों लिंक्स मैंने डाल दिया है ऊपर, आप वहां पर जाकर के क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो, या अभी जो एंड स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है वो तीनों वीडियो आप देखिए। अभी अभी आपके स्क्रीन पर जो तीनों दिखाए जा रहे हैं उसको भी देख करके आप क्या कर सकते हैं, उस पर जा करके बढ़िया ढंग से अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं।